तो जिस महाशेय को भारत अतना से नरेंदर मोडी नवाज रहे हैं तो उनका रिकार्ड ये है कि जहां कहीं भी वो अपनी रतियात्रा लेकर गए 23 सप्टमबर से 5 नॉंबर 1990 में और जो जिनरेशन जी जिसको कहते हैं उन नौजवानों के लिए बता रहा हूँ कि उस वक्त लाल किशन अडवानी रतियात्रा लेकर निकले थे बाबरी मस्जिद को तोणने के लिए तो ये रतियात्रा गई तेवी सप्टमबर से 5 नॉंबर 1990 तक अहमदाबाद से शुरू हुआ हरेदवार, बिजनोर, आलनपूर, मुरादाबाद, रामपूर, धनेरा, बदायों, अलीगर, मतुरा, आगरा, कानपूर, भरूच, लखनों, अलाबाद, सूरज, जौनपूर, फैज़ाबाद, वदोडरा, बाशी, वारणरसी, वायरू, र रामानगरम, चन्नापटना, घाजिअबाद, तो उसमें जहां कहीं भी इनकी रत्यात्रा गई, बिंगलूर, कोलार, चन्नापटना में, तीस लोगों की मौत हुई, फसादात में, दिवानगिरी में एक, रामानगरम में, दो नौंबर को दो लोगों की मौत हुई, विदर में साथ लोगों की मौत हुई, अक्टोबर पांच, हैदराबाद में उस वक्त बत्तरीन फसाद हुआ, हिंदु मुसल्मानों का, तीस लोगों की मौत हुई, फिर भरूच, भारूच में, गुजरात में एक शख्स की मौत हुई, दो नौंबर को, सोमनात में से शुरू किय तो जहां जहां ये इनकी रतियात्रा गई, मुजफर नगर में तीन लोगों की मौत हुई, दिली में जड़पें हुई, जैपूर में 47 लोगों की मौत हुई, फसादात में, अक्टोबर 27, 1990 में, अलिगर में 3, बिजनोर में तो 58 लोगों की मौत हुई, मीरट में 7 लोगों के रत्यात्रा गई वहां पर इन तमाम मुखामाद पर हिंदू-मसल्मान फसाद हुआ, इन्सानियत की मौत हुई, और अफसोस की बात यह है कि नरेंदर मुडी की हुमत उनको इस मुलक का सबसे बड़ा सिविल इन अवार्ड भारत रतना से नवाद रहे हैं, इससे देश को क हिंदू-मसल्मानों में, आप बताइए नरेंदर मुडी की हुकूमत क्या पैगाम दे रही है, और इससे बढ़कर, लाल किशन अड़वानी जब पाकिस्तान गए थे, तो महम्मद अली जिना की खबर पर जाकर, उन्होंने जिना की तारीफ में कलमात लिखे थे, और यही आरेसेस, बीजेपी, विश्वा हिंदू परिशद, बजरंग डल, आए दिन भारत के घयूर मुसल्मानों को बोलते हैं, पाकिस्तान चले जाओ, पाकिस्तान चले जाओ, अरे कम से कम तुम आवार्ट देने से पहले ये तो देख लेते हैं, ठीक है इतने लोग मरे तुम भ मेदार है, आप उसकी तारीफ में कलमात लिखता है, नरेंदर मोडी तो अडवानी की किताब को कौन सी किताब लिखी गई थी जब जिना के ओपर जस्वन सिंग साब लिखे थे, उसकिताब को बैन लगा दिया था, क्योंकि वो उसमें जिकर था, आप ऐसे अदमी को आवार की तोहीन है, इस से पहले बहुत बड़े लोगों को यावाट दिया गया था, मगर जो शख्स रतियात्रा के जरीए, जहां जहां रतियात्रा गई वहां पर फसाद हुआ, जिस शख्स की मौजूदगी में बाबरी मस्जिद की शहादत हुई, यह अलग बात है कि कोट ने क किसी को खाती नहीं पाया, यह भी एक बड़ा मजाख है, और उसके अपील नहीं की गई, तो हम इसको नामुनासिफ समझते हैं, गलत समझते हैं, और हम समझते हैं कि भारत रतना के रुदबे में कमी आ रही है, इस तरह के नरेंदर मोडी को खुमत फैसले के जो कर रही है, इसलिए हम इस बात को खते ही मानने नहीं मान सकते हैं कि ऐसे शख्स को आप आवार्ट दे रहे हैं, जो भारत में हिंदू-मुस्लिम फसादात हुए, और उनकी मौजूदगी में बाबरी मस्जिद की शहादत हुई, उन जो भो मिनिस्टर थे, 2002 का रायट हुआ, तो हम इस झाल